चलिए बच्चों आगे चलते हैं। नेक्स्ट is Irodov के काइनेमेटिक्स का क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी देखना। अच्छा सा सवाल है बेटा, मैं एक बार जो एक्सप्रेशन लिखा हूँ उसको वापस से लिख रहा हूँ, देखना। Radius vector of a particle, radius vector मतलब पोजीशन vector, Irodov के अंदर radius vector मतलब पोजीशन vector ही है। Position vector varies with time as, बेटा पोजीशन vector दे रखा है, आर vector is, ये ए vector है बेटा, ठीक है, जो बोल्ड लेटर्स हैं वो सारे सारे वेक्टर्स हैं। A times t one minus alpha t, किसी भी टाइम टी पर आपके पास जो पोजीशन vector है बेटा that is a vector into t minus alpha a vector into t square. किसी भी टाइम पर आपका पोजीशन vector ये है, ठीक है बेटा। मुझसे पूछा गया the velocity vector बताइए, एक्सेलरेशन vector बताइए as a function of time. पहला सवाल तो यही है, बड़े आसानी से कर लेंगे। पोजीशन vector को एक बार डिफ्रेंशिएट करेंगे तो वेलोसिटी vector आ जाएगा, और वेलोसिटी vector को एक बार और डिफ्रेंशिएट करेंगे तो एक्सेलरेशन vector भी आ जाएगा। ये आर vector में ये सारे के सारे जो टर्म्स हैं बेटा, ये तो स्केलर है, इसका मतलब पार्टिकल की जो पोजीशन है वो किसी ए vector के अलोंग है। Let's say आपके पास ये कोई ए vector है, इस ए vector के अलोंग आपका आर vector है, इस ए vector के अलोंग आपका कोई ना कोई आर vector है। तो ऑफकोर्स बड़ा स्ट्रेट लाइन मोशन है, ठीक, किसी भी टाइम पर आपकी पोजीशन ये है। मुझे पार्टिकल की वेलोसिटी चाहिए, अरे भाई वेलोसिटी चाहिए तो of course that is d r by d t. Differentiate किया तो that is a vector minus two times alpha a vector into t. ये किसी भी टाइम पर आपके पास वेलोसिटी है। मुझसे इसी के अंदर पूछ रखा बताइए एक्सेलरेशन क्या होगा, बट मैं एक्सेलरेशन को ए सी सी लिख देता हूँ, उसमें डब्ल्यू लिखा हुआ है। Acceleration is of course rate of change of velocity, तो उसे एक बार और डिफ्रेंशिएट कर दो। ए vector बेटा कोई ना कोई कांस्टेंट है, उसका डिफ्रेंशिएशन तो zero minus two alpha a vector, ये कांस्टेंट है बाहर आ गया, टी का डिफ्रेंशिएशन टी के रेस्पेक्ट में वन आएगा। So acceleration comes out to be minus two times alpha a vector. ये बेटा आपका एक्सेलरेशन। एक्सेलरेशन जो है वो माइनस ए vector की तरफ है, मतलब पूरे रास्ते एक्सेलरेशन जो है वो ए vector की तरफ नहीं है, ए vector के अपोजिट है। अच्छी बात है, कोई दिक्कत नहीं, लेकिन जो भी एक्सेलरेशन है वो है कांस्टेंट, वो है कांस्टेंट। चलो, the time interval delta t taken by the particle to return to its initial point, जहां से चला था वहीं पहुंचने में कितना टाइम लगेगा। वेरी सिंपल, जहां से चला था वहीं अगर पहुंचना है तो ऑफकोर्स बेटा आपका पोजीशन vector जीरो जाना चाहिए, तो उसके लिए जीरो कर दो तो मेरे पास आ गया a times t vector minus alpha a vector into t का स्क्वायर।
सॉल्व किया तो बेटा टी की वैल्यू आ गई है, एक तो बेटा मेरे ख्याल से आ गई है ज़ीरो और दूसरी वैल्यू आ गई है वन बाई अल्फा। तो ये दो अलग अलग टाइम है जब बेटा आपका पोजीशन vector जीरो होगा। T is equal to zero पर तो पोजीशन vector जीरो होना ही था, तो वहीं से तो चला था। वन बाई अल्फा पर भी, वन बाई अल्फा टाइम पर भी आपका पोजीशन vector जीरो हुआ है। तो ऑब्वियस बात है कि आपका जो आंसर है वो वन बाई अल्फा है, क्योंकि जीरो पर तो बड़ा पार्टिकल वहीं था ना, उसको तो आंसर कैसे बोलते हैं। वन बाई अल्फा पर पार्टिकल जो वापस वहीं पहुंच गया, बीच में कभी ना कभी पार्टिकल पक्की बात है पलटा होगा। ठीक है, अब क्या पूछ रहे हैं, हाँ, the time interval delta t taken by the particle to return to initial point and the distance travelled during this time. इस टाइम के अंदर उसने कितनी डिस्टेंस ट्रेवल की यही बताइए। चलो सोचते हैं बेटा, देखना मेरे पास वेलोसिटी कितनी आई थी इस पार्टिकल की, बेटा वेलोसिटी आई थी a vector minus two times alpha a vector into t. ठीक है बेटा, t is equals to zero पर जैसा आप देख रहे हो कि आपकी जो वेलोसिटी है वो a vector है। T is equals to zero पर आपकी वेलोसिटी a vector है। जैसे जैसे टाइम बढ़ा वैसे वैसे ऑफकोर्स वेलोसिटी लगातार घटी। वेलोसिटी घटते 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 किसी न किसी टाइम पर बेटा वेलोसिटी क्या हो गई, जीरो हो गई। कब जीरो हुई जरा चेक करना। वेलोसिटी मैंने जीरो किया तो टाइम की मेरे पास वैल्यू आ गई है वन अपॉन टू अल्फा। तो जब टाइम की वैल्यू वन अपॉन टू अल्फा होगी तब बेटा आपके पार्टिकल की वेलोसिटी एक बार के लिए जीरो होगी। ये वैसे मेरी एक्सपेक्टेशन भी थी, क्योंकि वन बाई टू अल्फा टाइम यहाँ जाने में लगा तो वन बाई टू अल्फा टाइम यहाँ आने में लगेगा, तभी तो time is equals to one by alpha पर पार्टिकल वापस से यहीं पहुंच गया। समझिए इस बात को। एक्सेलरेशन तो कांस्टेंट है, एक्सेलरेशन पूरे रास्ते इधर की तरफ है, वेलोसिटी इस तरफ है, एक्सेलरेशन इस तरफ है, लगातार वेलोसिटी कम हुई कम हुई कम हुई, यहाँ पर वेलोसिटी क्या हो गई, जीरो। अब पार्टिकल पलट कर वापस आया। अगर एक्सेलरेशन कांस्टेंट है तो जितना टाइम जाने का उतना टाइम आने का, तो वन बाई टू अल्फा जाने का तो वन बाई टू अल्फा आने का, वन बाई अल्फा पर पार्टिकल वापस से वहीं पहुंच गया। मुझसे पूछा है कि यहां से यहां तक का डिस्टेंस ट्रेवल्ड कितना है, डिस्प्लेसमेंट पूछा होता तो जीरो बोल देते। डिस्टेंस ट्रेवल्ड में आप कहोगे सर एक काम करना कि ये पता कर लो कि वन बाई टू अल्फा पर कहां पर है, फिर यहां से यहां तक जो डिस्टेंस उसको डबल कर देना, कि क्योंकि जितना जाएगा उतना ही तो आएगा, क्योंकि आपका डिस्प्लेसमेंट तो जीरो है। तो चलिए time is equals to one upon two alpha पर पार्टिकल कहां पर है, r vector is equals to बेटा क्या, a vector into t, t की बेटा वैल्यू है one upon two alpha minus Alpha into A vector into T का स्क्वायर, टी का square is one upon four times alpha square, that is A vector upon two alpha minus A vector upon four alpha, that comes out to be A vector upon four alpha. इसका मतलब A vector upon four alpha जाएगा, A vector upon four alpha आएगा, तो कुल मिलाकर डिस्टेंस ट्रेवल्ड मेरे पास हो गई है ए अपॉन फोर अल्फा। अब वेक्टर मत लिख देना, ठीक है, sorry A upon four alpha जाना, ए अपॉन फोर अल्फा आना, multiplied two, but that comes out to be A upon two alpha. This is the distance travelled, A upon four alpha जाना, ए अपॉन फोर अल्फा आना। समझ गए होंगे बेटा, आसान सा सवाल था, आगे चल।